नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, आप हमारे वीडियो का टाइटल देख ही चुके हैं कि सोमवार नहाने के पानी में डाल दे यह एक चीज, गरीबी, रोग, दोष, कष्ट, कर्ज सब समाप्त हो जाएंगे। ये उपाय किसी भी सावन के सोमवार के दिन किया जा सकता है। दोस्तों, हमारे धर्म में स्नान, दान, शयन एवं दैनिक क्रियाओं का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है और दोस्तों हम इन क्रियाओं में सभी हिंदू भाई बंधे हुए हैं। दोस्तों, सावन के किसी भी सोमवार के दिन नहाने के पानी में डाल करके यह एक चीज जरूर स्नान कर लेना दोस्तों, आपके भाग्य के द्वार खुल जाएंगे। दोस्तों, मैं आप लोगों को डेली के हर दिन नया जानकारी नहीं दे पाता, तो दोस्तों क्षमा चाहता हूं, मैं आप लोगों को अपने पुराने वीडियो के ही पुनः डाल करके दिखाता हूं, क्योंकि दोस्तों मुझे भी अपनी दैनिक क्रियाओं का काम देखना पड़ता है। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं सोमवार के दिन नहाने के पानी में क्या डालने से, क्या डाल करके स्नान करने से गरीबी, रोग, दोष, कलह, कलेश एवं कई प्रकार के शनि, राहु, केतु, किसी भी ग्रह से आप पीड़ित हैं, वह पीड़ी, पीड़ा समाप्त हो जाएंगे। भूत, प्रेत, बाधा, निज शक्ति एवं नकारात्मक शक्ति से परेशान है, इनसे भी आपको तत्काल मुक्ति मिलेगा। दोस्तों, इससे पहले आप लोगों को बताना चाहूंगा, भाग्य के द्वार खोलने की ये पांच जो उपाय बता रहा हूं, ये उपाय से भी आपके भाग्य के द्वार खुलते हैं। और सावन के पवित्र महीने चल रहे हैं, सावन के पवित्र महीने में आप माने या ना माने, भगवान भोलेनाथ प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं। प्रत्येक मनुष्य के द्वार में एक बार भोलेनाथ जी जरूर आता है आंशिक रूप में, जिनके घर में शिवलिंग रखे होते हैं। दोस्तों, ये जानकारी पिछले वाले वीडियो में भी बताया था। भगवान भोलेनाथ जिनके घर में चाहे छोटा सा शिवलिंग क्यों ना, वो प्राण प्रतिष्ठा हो या ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप उस घर के शिवलिंग की पूजा करते हैं, अपने घर में शिवलिंग स्थापित करके रखें, पूजा करते हैं, तो आपके घर में सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ जरूर आते हैं। और इनके आने के लक्षण भी अपने पुराने वीडियो में सभी दर्शकों को बता चुका हूं। तो भाग्य के द्वारा खोलने की ये पांच असाधारण उपाय हैं, कोई भी ये उपाय व्यक्ति कर सकते हैं और इस उपाय से भाग्य के द्वार बिल्कुल ही खुलते हैं। दोस्तों, आपके पूर्वकृत कर्म ही होते हैं जो कि आपके इस समय के फल को देने नहीं देते। आप कठिन मेहनत करते हैं, लेकिन इसके बाद भी आप जो है असफल हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये हमारे पहले जन्म की या फिर पूर्वकृत जो कर्म होते हैं, इसके कारण ही हमारे हमारे मेहनत का फल नहीं मिल पाता। लेकिन दोस्तों, इस उपाय से आपके जो मेहनत करेंगे, मेहनत से भी ज्यादा आपको फल मिलना शुरू हो जाएंगे, आप यकीन मानिए।
तो दोस्तों आपको करना क्या है, भाग्य के द्वार खुलने की पांच उपाय है। वीडियो को ध्यान से देखना है, ध्यान से सुनना है, वीडियो को आधे बीच में छोड़ करके नहीं जाना है। अधूरे ज्ञान हमेशा खतरनाक होती हैं और जानकारी हमेशा काम आती है। दोस्तों इस जानकारी से आपको एक नहीं अनेकों लाभ प्राप्त होगा। जरूरी नहीं है कि आप करोड़पति धनवान बने, इसके अलावा इसमें अनेकों जानकारी भी बताऊंगा जो कि ज्ञान लाखों करोड़ों रुपए खर्च करने पर भी आपको कोई नहीं बता पाएगा, नहीं बता पाएगा। दोस्तों ये ज्ञान स्वयं की आत्मज्ञान है, गुरुओं के द्वारा प्राप्त हुई ज्ञान है। तो दोस्तों भाग्य के द्वार खोलने के पांच उपाय हैं। प्रथम उपाय दोस्तों प्रकृति सेवा करें। मैं आप लोगों को हर बार बोलता हूं प्रकृति सेवा करें। दोस्तों आप लोग बातों को मेरी टाल देते हैं और आप प्रकृति सेवा नहीं करते। प्रकृति सेवा का मतलब क्या है? प्रकृति देवी दुर्गा की ही स्वरूप है, देवी पार्वती के स्वरूप है। भगवान भोलेनाथ पृथ्वी पर क्यों आते हैं? क्योंकि अपने प्रकृति से उन्हें मिलना होता है। माता जगदम्बा, माता आदिशक्ति, माँ पार्वती ही प्रकृति है और भगवान भोलेनाथ को पुरुष माना जाता है। तो अगर आप प्रकृति की सेवा करते हैं, अर्थात माता पार्वती की सेवा करते हैं, प्रकृति क्या है? पेड़ पौधे सबको प्रकृति हम सब बोल सकते हैं। तो दोस्तों जितना ज्यादा हो सके आप पेड़ पौधे लगाएं। जी हाँ दोस्तों, आप कोशिश करें अपने पूरे जीवन काल में सौ वृक्ष जरूर लगाएं। ऐसा माना जाता है एक वृक्ष लगाने से दोस्तों आपके एक जन्म के पाप मिट जाते हैं। सौ वृक्ष लगाते हैं तो आपके सौ जन्मों के पाप मिट जाएंगे। और पाप भी नहीं है तो अगर आप एक वृक्ष लगाते हैं दोस्तों इसके पुण्य इतना होता है कि आप एक हजार यज्ञ कर लिए। अर्थात दोस्तों आपके द्वारा लगाए गए वृक्ष से अगर लोगों को हवा मिलती है, ऑक्सीजन मिलती है, फल उन्हें प्राप्त होती हैं, नाना प्रकार के उन्हें इन पेड़ पौधे से लाभ प्राप्त होती है दोस्तों उनका पुण्य आपको लगता है। मैं आप लोगों को हर बार बोलता हूं प्रकृति सेवा करें। हम भी खूब प्रकृति की सेवा करते हैं, हमसे जो बन पड़ते हैं। दोस्तों हमें प्रकृति में देवी दुर्गा ही नजर आते हैं और हम अपने प्रकृति को स्वयं साक्ष्य, जो हम अपनी माँ को मानते वही हम प्रकृति को मानते। प्रकृति हमारी माँ है, हमें दोस्तों फ्री में ऑक्सीजन, प्राणवायु सब कुछ दे रही है। दूसरा सुनिए, भाग्य के द्वार खोलने के लिए पीड़ित की मदद करें। अब ऐसा नहीं कि आप उन्हें धन से ही मदद करें, पीड़ित को दोस्तों जो आपसे बन पड़े, धन नहीं तो आप मन से मदद करें। ऐसा माना जाता है जो व्यक्ति पीड़ित की मदद करता है भगवान स्वयं उनकी मदद करते हैं। दोस्तों भगवान भी आपके सेवा एवं आपके भाव को देख करके, आपके जो सेवा है, आपके जो भाव इसे देख करके वो भी बंधन में आपके बंध जाता है और आपके कष्टों को उन्हें दूर करना पड़ता है। ये एक हजार एक परसेंट बात सत्य है। दोस्तों मंदिरों में आप ज्यादा से ज्यादा प्रयास करना पूरे सावन भर पुष्प छोड़ करके आना। धतूरे के पुष्प जितना ज्यादा हो सके भगवान शंकर जी को चढ़ाए जाने वाले कनेर के पुष्प हैं, सफेद आंख के पुष्प हैं, ये पुष्प मंदिरों में छोड़ करके जरूर आना।
आपके द्वारा रखेंगे पुष्प को अगर शिवलिंग पर वहां पे आने वाले जितने भी श्रद्धालु चढ़ाएंगे दोस्तों उसका पुण्य आपको मिलेगा और आपके भाग्य के द्वार बहुत जल्द खुल जाएंगे। मैं इसलिए कुछ गुप्त जानकारी भी बताता हूं आप लोगों को, ताकि दोस्तों इन जानकारी को समझे। बिना पैसे खर्च करके भी व्यक्ति पुण्य कमा सकता है और यज्ञों से भी ज्यादा पुण्य कमा सकता है। तो सोचिए अगर आप मंदिर में पुष्प छोड़ते हैं और आपके द्वारा छोड़े गए पुष्प को एक टोकरी में, एक पूरे टोकरी भर आप पुष्प छोड़ दिया करें, उस पुष्प को अगर भगवान भोलेनाथ को चढ़ाएंगे तो आप कल्पना कीजिए आपको कितना पुण्य मिलेगा। बिना चढ़ाए, बिना किसी कष्ट के आपको पुण्य मिलेगा, बस आपको पुष्प छोड़ करके आना है। भाग्य के द्वार खोलने के चौथा तरीका है दोस्तों वह है कि बीज मंत्रों का जाप करें। मैं आप लोगों को हर बार बोलता हूं, बीज मंत्रों में बहुत पावर होती है, मंत्रों में बहुत शक्ति होती है। मंत्रों के ही प्रभाव से अगस्त मुनि ने समुद्र के पानी को पी गया था। आप सोच सकते हैं कि समुद्र कितनी बड़ी विशाल होती है दोस्तों, एक बूंद के समान हुए अगस्त मुनि के लिए। तो कोशिश करें दोस्तों जितना ज्यादा हो सके बीज मंत्रों का जाप करें। अपने इष्ट देव जो आप, जिनके ऊपर आपको भरोसा हो, जिनको आप मानते हैं, उनके बीज मंत्रों का जाप करें, जरूर लाभ मिलता है। बीज मंत्रों से व्यक्ति की बहुत ज्यादा अध्यात्म उन्नति होता है और कई प्रकार के आंतरिक ज्ञान की प्राप्ति होती हमने स्वयं जीवन में देखे हैं। और इसके बाद दोस्तों जो पांचवा तरीका है कि आपको स्वयं को बदलना है। जी हाँ दोस्तों, आपको कैसे स्वयं को बदलना है कि आप क्या कर सकते हो, औरों से अपेक्षा क्या आप जो है अच्छा कर सकते हो। दोस्तों अगर ये सोच करके आप कार्य करोगे तो आपको सफलता जरूर मिलेंगी और आपके, आप, आपके भाग्य के द्वार जरूर खुलेंगे। आप में से बहुत सारे लोग निराश होकर के हमें कमेंट करते हैं, गुरुजी हमारे भाग्य के द्वार नहीं खुल पा रहे, हमने अनेकों उपाय किए फिर भी लाभ नहीं मिला। तो पुराने समय जो पूर्वकृत हमारे कर्म होते हैं इसके कारण हमारे भाग्य के द्वार रुक जाते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को वीडियो के आखिरी में बताऊंगा कि कौन सी ऐसी चीज है जिसे नहाने के पानी में डाल करके स्नान करने से दोस्तों भाग्य के द्वार खुलते हैं, और ये वीडियो भी सुन लीजिए। दोस्तों वीडियो में महत्वपूर्ण जानकारी को बताने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन करना चाहूंगा, prachin gyan एक यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है। आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे व्यूअर्स नहीं बल्कि आप सब हमारे परिवार के हिस्से हैं। दोस्तों हम अपने चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों के लिए अच्छे से अच्छे जानकारी लेने लाने का प्रयास करते हैं, जिससे आप सभी लोगों की कष्ट, दुख, तकलीफ एवं जीवन के आपके सारे परेशानी दूर हो। और एक खास बात दोस्तों, हम अपने इस चैनल में आप लोगों को बार बार बोलते हैं, हमारे इस वीडियो में व्यूज आए या ना आए, हमारे सब्सक्राइबर बढ़े या ना बढ़े, इससे हमें किसी भी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता।
अगर हमारे वीडियो को देख करके आप में से किसी एक भी व्यक्ति का भला होता है दोस्तों, हमें बहुत ही अच्छी लगती है और हमें भी पुण्य की प्राप्ति होती है। आप सभी लोगों के मार्गदर्शन करते हुए हमें अच्छे लगती हैं। दोस्तों अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखना। दोस्तों जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, हमारे वीडियो को लाइक करते हैं, दोस्तों हमारे मनोबल बढ़ते हैं और आप सभी लोगों के लिए इस प्रकार की अच्छी अच्छी जानकारी और भी अत्यधिक इकट्ठे करके लाने का प्रयास करते हैं। अब आइए दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं कि नहाने के पानी में क्या डाल करके सावन के किसी भी सोमवार के दिन स्नान किया जाए तो हमारे अध्यात्म उन्नति होगा। दोस्तों जो भी मैं जानकारी बताता हूं, खुद की अनुभव की जानकारी बताता हूं, कुछ आत्मज्ञान की जानकारी बताता हूं, कुछ गुरुओं के द्वारा प्राप्त हुई सिद्धियों की मदद से मैं आप लोगों को जानकारी बताता हूं, गुरुओं के ज्ञान को बताता हूं। तो दोस्तों आपको नहाने के पानी में ये चीज को, ये सामग्री को डाल करके आपको स्नान करना है, इसका बहुत जल्दी आपको रिजल्ट मिलेंगे, आपको लाभ मिलेंगे। तो दोस्तों प्रथम सामग्री है शिवलिंग पर चढ़ाए गए जल। थोड़ा वीडियो को ध्यान से सुनिए, ये जानकारी बहुत काम आएंगे और आप आगे जीवन में बहुत तरक्की करेंगे। ध्यान से सुनिए। तो दोस्तों जो शिवलिंग पर आप जल चढ़ाते हैं वह कोई साधारण जल नहीं होता दोस्तों, गंगा जल से भी बहुत पवित्र होता है। जिस प्रकार गंगा जल के एक एक बूंद बहुत पवित्र मानी जाती है, उसी प्रकार शिवलिंग पर चढ़ाए गए जल वो बहुत पवित्र मानी जाती है, गंगा जल से भी अति पवित्र मानी जाती हैं। और ये दोस्तों तत्काल कष्ट दूर करने वाला कहे गए, कष्टों को हरने वाला कहे गए हैं। और ये जल दोस्तों, ये जल जो है आपके तन मन आत्मा ये सबको निर्मल कर देता है और आपके सारे कष्ट को हर लेता है। तो शिवलिंग पर चढ़ाए गए जल को अगर दो से चार बूंद नहाने के पानी में डाल करके सोमवार के दिन या सावन के पूरे महीने भर स्नान किया जाए तो दोस्तों आपके अध्यात्म उन्नति होना बिल्कुल ही निश्चित है। आपके अध्यात्म उन्नति होना जरूरी है दोस्तों, आपके अध्यात्म उन्नति जरूर होगा और इससे आपकी पूर्वकृत दुष्कर्म भी दूर होते हैं। दुष्कर्म के कारण ही दोस्तों हमारे अध्यात्म उन्नति नहीं हो पाते, हम रुक जाते हैं। तो ये हमारे अध्यात्म उन्नति करने का सबसे अच्छा, सरल और अचूक उपाय है। आप चाहें तो शिवलिंग पर चढ़ाए गए कुछ जो जल की बूंदें हैं वो आप पी सकते हैं और आज से ही ये उपाय अवश्य करना, आपको लाभ मिलेंगे। वीडियो देखने से लाभ नहीं मिलता, उपाय करने से लाभ मिलता है। आप ये उपाय जरूर करें। अब दूसरे उपाय सुनिए, नहाने के पानी में क्या डालना है। तो दोस्तों शिवलिंग पर चढ़ा जो भस्म होते हैं, भस्म किसे बोल सकते हैं? भभूति। शिवलिंग पर हम सब भभूति चढ़ाते हैं, नहीं चढ़ाते हैं कोई बात नहीं। आप भगवान शंकर जी के मंदिर गए हैं, अगरबत्ती जलाते होंगे या फिर गोबर के कंडे जलाते होंगे दोस्तों, जिसे हम ओपल बोलते हैं। तो गोपा, गोबर की अगर आप ओपल जलाते हैं गौ माता की, तो दोस्तों इसके भस्म को नहाने के पानी में डाल करके स्नान जरूर करें, इससे भी अध्यात्म उन्नति होता है। अब अंतिम उपाय शून्य, नहाने के पानी में ये चीज डालना है। ये तो रामबाण की तरह काम करता है। जिस प्रकार रामबाण अचूक है उसी प्रकार ये उपाय भी अचूक है।
ये दोस्तों आपके सारे गरीबी, सारे रोगों को, सारे कष्ट को, सारे कर्ज को, सारे समस्या को ये जड़ से समाप्त कर देंगे। और इसका रिजल्ट जिस दिन आप ये उपाय करना शुरू करेंगे उसी दिन से आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएंगे। मैं तो कहता हूं कि सावन के सोमवार नहीं बल्कि पूरे सावन भर ये उपाय जरूर करें। जब जब आपको टाइम मिल पाए टाइम जरूर निकाले। तो दोस्तों तुलसी के मिट्टी, ध्यान से सुनिए, तुलसी के मिट्टी, बेल की जड़ की मिट्टी, दो बूंद गंगा जल और गौ माता की पैर का धूल, गौ माता की पैर का धूल, ये चारों सामग्री को दोस्तों आप अपने नहाने के पानी में डालिए और नहाने के पानी में डाल करके प्रतिदिन प्रतिदिन सावन माह में स्नान करें। और जब आपको टाइम न मिले तो इसे सोमवार के दिन जरूर करना। दोस्तों सोमवार के दिन नहाने के पानी में इसे डाल करके स्नान करना, आपके अध्यात्म उन्नति होना एक हजार एक परसेंट फिक्स है। आपके अध्यात्म उन्नति जरूर होगा। अध्यात्म उन्नति का सबसे अच्छा और ये रामबाण उपाय है। बाकी दोस्तों करना नहीं करना ये आपके ऊपर निर्भर करता है। नहीं करने वाले लोग अनेकों प्रकार के कमेंट कर जाते हैं, जिससे करना होता है दोस्तों वो किसी को बताते नहीं और बिना बताए ही आप उपाय करेंगे वह बहुत ही लाभकारी होता है। ये उपाय किसी को ये जानकारी मत बताना, गुप्त रखना। गुप्त करके अगर आप ये उपाय करेंगे जरूर लाभ मिलेंगे। क्यों, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा तुलसी की जड़ की मिट्टी असाधारण है, अनेकों इसके अंदर में चमत्कारिक शक्तियां होती हैं। बेल की जड़ की जो मिट्टी होती है दोस्तों इसमें तीर्थों का स्थान माना जाता है पूरे सावन माह भर। जो गंगा जल है हम इसे भी बहुत पवित्र मानते हैं और गौ माता की जो धूल है इसमें दोस्तों समस्त तीर्थ एवं देवी देवताओं के वास माना जाता है। ये देवी देवताओं की ही धूल माने गए हैं। तो ये डाल करके स्नान करेंगे तो आपकी अध्यात्म उन्नति होगे होगा दोस्तों, आपके भी विकास जो है, आपके सोचने समझने की क्षमता तरक्की बहुत ज्यादा होगी। उपाय करके देखना, हंड्रेड परसेंट लाभ मिलेंगे। ये जानकारी कैसा लगे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और इस जानकारी को अपने दोस्तों यारों में आगे जरूर शेयर करना ताकि उन्हें भी यह जानकारी प्राप्त हो। दोस्तों मैं जल्द जुड़ूंगा आप सभी से एक नए, नए और अच्छे फ्रेश जानकारी के साथ। कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय लिखना न भूलना और वीडियो को आगे जरूर शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार, ओम नमः शिवाय।